दोस्तो बिहार की सिख्छाख भरती के लिए कैटिगरी वाईज अलग-अलग अधिक्तम उम्र की सीमा क्या रखी गई है और उम्र किस डेट से काउंट की जाएगी इसके अलावा अगर आप एक अन्य राजिक के भीड़ती हैं तो आपके लिए उम्र की अधिक्तम सीमा क्या है इसके बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे अंतर तक जूड़े रहेगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं केरियर बिट यूटिप चैनल अगर आप इस चैनल पर पहली बार उजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते होगे बेल एकन को प्रिस करना ना भूलें इसको पर आप ओफिशिल नोटिफिकेशन देख पा रहे होगे इसमें पांचवे पॉइंट में उम्र की सीमा के बारे में चर्चा की गई है पहला पॉइंट आप ध्यान से देख लेजिए नियूंतम एवं अधिकतम उम्र के लिए कट आफ तिती जो होगी वो एक अगस्त 2023 निश्चित की गई है यानि कि आपकी उम्र जब काउंट की जाएगी वो तिती एक अगस्त 2023 की होगी यानि एक अगस्त 2023 के अनुसार ही आप इलिजिबल है या नहीं एज के हिसाब से वो काउंट किया जाएगा ठीक है चलिए अब बात कर लेते हैं नियूंतम उम्र सीमा क मिल जाता है तो अगर आप देखें तो 17 साल में अभेर्थी 16-17 साल में अभेर्थी intermediate पास कर जाता है और उसके पाद से 2 साल DLED में यानि कि 18 साल में वो DLED कम्प्लीट कर चुका होगा या फिर final year में होगा इसलिए नियूंतम उम्र सीमा प्रात्मिक विद्याले के लिए 18 वर्स तैकी गई है वही मादमिक और उच मादमिक के लिए नियूंतम उम्र सीमा 21 वर्स तैकी गई है अब आते हैं अधिक्तम उम्र सीमा के बारे में तो अगर आप एक male candidate हैं और अन्रिजर्व कैटिक्री से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए 37 वर्स उम्र निर्धारित कि या गया है यह बिहार के अभियरतियों के लिए होगा अगर आप बिहार के बाहर के अभियरतिये तो चुकिक आप अन्रिजर्व में काउंट होंगे तो उसके लिए आपकी अधिक्तम उम्र जो होनी चाहिए वह 37 वर्स होनी चाहिए यानि कि 1 अगस्त 2023 को आपकी उम्र 37 वर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए अगर 37 से कम है तो आप आवेदन करने के लिए पात्र होंगे आने राजय की अभियरती मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूँ बिहार के अलावा जितने भी राजय हैं सभी राजयों की अभियरती जिनकी अधिक्तम उम्र 1 अगस्त 2023 को 37 वर्स से कम है तो आप आवेदन करने के लिए पूरी तरीके से पात्र होंगे अगर 37 वर्स से ज़्यादा है तो आप आवे हो